नमस्कार दोस्तों, Rohit Study इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए कक्षा छः इतिहास का सामाजिक जीवन का चैप्टर छः यातायात एवं सुरक्षा का चैप्टर लाया हूँ। दोस्तों, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से आप उस वीडियो को बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। और मैं पिछला वीडियो सब यूट्यूब पे डाल दिया हूँ, आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। तो प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, सड़क दुर्घटना क्यों होती है? उत्तर, सड़कों पर अधिक भीड़, जल्दबाजी, असावधानी और सड़क सुरक्षा नियमों का पालन न करने से सड़क दुर्घटनाएँ होती हैं। ख, सड़कों पर यातायात के साधनों की अधिकता के क्या कारण है? उत्तर, सड़कों पर यातायात के साधनों की अधिकता जनसंख्या की वृद्धि के कारण है। ग, सड़क दुर्घटना से बचाव के पांच उपाय बताइए। उत्तर, सड़क दुर्घटना से बचाव के पांच उपाय निम्न हैं। पहला, सड़क पर अपने बाएं तरफ चलना चाहिए। दूसरा, सड़क पार करते समय ट्रैफिक की आवाज़ पर ध्यान देना चाहिए। तीसरा, फुटपाथ का प्रयोग करना चाहिए। चौथा, ट्रैफिक नहीं आने पर जल्दी से सड़क पार करनी चाहिए। पांचवा, महानगरों के चौराहे पर ट्रैफिक सिग्नल देखकर ही चौराहा पार करें। घ, ध्वनि प्रदूषण का कारण लिखिए। उत्तर, ध्वनि प्रदूषण का कारण वाहनों की अधिक संख्या होना है। अंग, रेल से यात्रा करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए? उत्तर, रेल से यात्रा करते समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला, टिकट लेकर यात्रा करनी चाहिए। दूसरा, चलती रेल में चढ़ना एवं उतरना नहीं चाहिए। तीसरा, दरवाजे पर खड़े होकर यात्रा नहीं करनी चाहिए। चौथा, बोगियों के ऊपर चढ़कर यात्रा न करें। पांचवा, ज्वलनशील पदार्थ लेकर यात्रा न करें। छठवां, खिड़कियों से बाहर शरीर के अंग न निकालें। सातवां, किसी अपरिचित से दिया गया कुछ खाना या सूंघना ठीक नहीं होता है। आठवां, यात्रा करते समय अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करनी चाहिए। नौवां, किसी लावारिस वस्तु को नहीं छूना चाहिए। दसवां, रेल संपत्ति को हानि नहीं पहुंचाना चाहिए। प्रश्न छह, सड़क शिष्टाचार से आप क्या समझते हैं? उत्तर, सड़क शिष्टाचार का तात्पर्य उन अच्छी आदतों या उपायों से है जिससे हमें सड़क पर चल रहे अन्य व्यक्तियों को किसी हानि या दुर्घटना से बचा सकते हैं। इन छोटी छोटी आदतों का पालन करने से व्यक्ति दूसरों की सहायता व सुरक्षा के साथ साथ अपनी अच्छी आदतों का संदेश भी देता है।
प्रश्न दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, सड़क पर सदैव सावधानी से चले। ख, सड़क दुर्घटना से बचने के लिए सड़क सुरक्षा नियमों का पालन करें। ग, वाहनों से निष्कासित धुएँ से वायु प्रदूषण होता है। घ, चलती बस में ड्राइवर से बात न करें। अंग, चलती ट्रेन की जंजीर खींचकर और हाउस पाइप काट कर व्यवधान उत्पन्न नहीं करना चाहिए। प्रश्न तीन, सत्य असत्य कथन पर निशान लगाइए। क, बस के पीछे बनी सीढ़ी पर लटक कर यात्रा न करें, तो यह सही है, यात्रा नहीं करना चाहिए, इस पर सही का निशान लगाएंगे। ख, सड़क पर अपने दाहिने ओर से चलना चाहिए, गलत, सड़क पर हमेशा अपने बाईं ओर से चलते हैं। ग, सड़क पार करते समय सुरक्षित स्थान चुनें, हाँ तो सही है, सड़क पार करने के लिए सुरक्षित स्थान चुनना होता है, इस पर सही का निशान लगाएंगे। घ, स्कूटर मोटरसाइकिल पर केवल दो व्यक्ति बैठ सकते हैं, हाँ यह भी सही है। अंग, सड़क पर साइकिल मौज मस्ती के साथ चलानी चाहिए, नहीं, मौज मस्ती के साथ नहीं, सावधानी से चलाना चाहिए, तो ये असत्य पर निशान लगाएंगे। च, बोगी और प्लेटफार्म पर पड़ी लावारिस वस्तु को छूना चाहिए, नहीं छूना चाहिए, तो यह असत्य पर निशान लगाएंगे। छ, रेल फाटक बंद होने पर लाइन पार नहीं करनी चाहिए, हाँ तो सत्य है ये, जब रेल फाटक बंद हो जाता है तो लाइन नहीं पार करनी चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से यह छठवां चैप्टर भी क्लियर हो जा रहा है। कहने का मतलब इतिहास और नागरिक शास्त्र दोनों जो है एक ही वीडियो का प्लेलिस्ट मैं बना दूंगा, आप उसमें कभी भी ज़रूरत पड़े तो उसे खोलकर देख लीजिएगा। आज ये वीडियो क्लियर हो रहा है। मैं जो अगला चैप्टर डालूंगा वह अंग्रेजी का होगा, ग्रामर के साथ होगा और किताब से पाठ भी पढ़ाऊँगा। तो दोस्तों तो मेरे साथ अंत तक बने रहें, इस बात के लिए धन्यवाद। तो चलता हूँ दोस्तों, जय हिंद।